गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज का वीडियोज़ है adenium के बारे में। तो आपको पता ही होगा कि मैं adenium के साथ कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करता रहता हूँ और कुछ ना कुछ नई चीज़ें उससे सीखता हूँ खुद भी, और फिर जो भी नई चीज़ें मेरे को अगर कुछ सीखने को मिली तो मैं आपके साथ वो शेयर करता हूँ। आप देख रहे होंगे ये चार adenium है, वो एक ही पॉट में है जिस पे डिफरेंट कल डिफरेंट फ्लावर्स आप देख सकते हो। लेकिन एक चीज़ मैं आपको आज बता देता हूँ कि अगर आपने ग्राफ्टिंग के बारे में सुना होगा तो adenium पे जब ग्राफ्टिंग होती है ना, तो ग्राफ्टिंग के बाद आपको दूसरे पेटल्स के कलर मिल सकते हैं या फिर डिफरेंट दूसरे अलग-अलग कलर के फ्लावर्स आपको मिल सकते हैं, इसीलिए इसको ग्राफ्टिंग किया जाता है। तो ग्राफ्टिंग का मेथड और ग्राफ्टिंग की टेक्निक के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा, और थोड़ा बहुत मैंने पिछले भी वीडियो में आपको बताया भी है कि ग्राफ्टिंग क्या है। लेकिन आज का ये जो वीडियो है, मैं आप देख सकते हो क्लियरली कि ये जो चार adenium एक ही पॉट में है। तो ये जो लेफ़्ट वाला है, फर्स्ट वाला, जिसमें हाँ अभी आपको मैं दिखाता हूँ ये वाला, तो ये जो adenium है इसका वीडियो मैंने पीछे लास्ट में आगे पब्लिश किया था। तो तब जब मैंने किया था तो वो अलग पॉट में था, लेकिन उसके बाद मैंने ये adenium दूसरे तीन और adenium के साथ एक ही पॉट में मैंने उसको लगा दिया, क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ, कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट करना चाहता हूँ। तो आप देख सकते हो कि ये जो फ्लावर्स है इसकी जो ब्रांच है उसी में से निकली है, ये वाइट कलर का adenium है। तो ये जो रेड कलर है उसको मैंने ग्राफ्टिंग नहीं किया है, आप समझ सकते हो, ग्राफ्टिंग नहीं किया है। देखो मैं आपको बहुत क्लोज से दिखाता हूँ, ये ये ब्रांच खुद से ही निकली है, क्योंकि ब्रांच निकलने के बाद ही उस पर फ्लावर्स आए हैं, तो ये ग्राफ्टेड प्लांट नहीं है। तो इसीलिए मैं बहुत ही शौक हूँ, बहुत जब मैं बहुत अचंभित हुआ जब ये देखा कि वाइट कलर का मेरा ये जो adenium था उसके उस पर मैंने कोई ग्राफ्टिंग नहीं की, लेकिन फिर भी उस पर दूसरे कलर्स क्यों आए। तो इसीलिए मैंने सोचा कि चलो आप आपके साथ मैं ये चीज़ें शेयर करता हूँ ताकि आपको भी पता चले और आपको भी कुछ नई चीज़ें देखने को मिले। और जो दूसरी चीज़ है, ये जो डेजर्ट रोज़ के बारे में तो आप जानते ही हो कि उसका कॉडेक्स, उसकी ब्यूटी है वगैरह सब है, लेकिन ये चीज़ ये है कि ग्राफ्टिंग करने के बाद ही आपको दूसरे कलर मिल सकते हैं। तो ये एक प्लांट ऐसा है मेरे पास, तो खुद ही वो कैसे डेवलप हुआ मुझे नहीं पता, या फिर ऐसा हो सकता है कि तीन जो दूसरे adenium है उसके बाजू में है तो उसका नेचर या फिर उसका बिहेव चेंज हुआ हो, ऐसा कुछ हो सकता है। तो अगर व्यूअर्स और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपके पास इसका कोई आंसर हो तो प्लीज़ मुझे भी कमेंट सेक्शन में बताना, क्योंकि मुझे भी पता चले, क्योंकि इसके रीज़न मुझे नहीं पता कि क्यों इस पे दूसरी ब्रांच विदाउट ग्राफ्टिंग नहीं की, लेकिन फिर भी दूसरी ब्रांच निकली और उस पर रेड कलर के आए। बाकी का जो पीछे जो तीन है तो इसमें जो नॉर्मल जो पिंक कलर है वो है, लेकिन ये जो adenium है उस पर ये वाइट कलर का था, लेकिन उस पर ग्राफ्टिंग नहीं की थी, लेकिन फिर भी ये रेड कलर निकला। तो आज की इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी दोस्तों, अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.